हेलो फ्रेंट्स वेल्कम तो मैं चानल एक्सिलेंट कोचिंग चप्टर सेवन हीमन मैमोरी डिसकस हो रहा था और उसमें आमने लास्ट टाइम एड किंट्सन और शिफ्रिम का स्टेज मॉडल डिसकस किया था जिसमें यह डिसकस हुआ था कि हमारे जो मैमोरी है वह कैसे स्टोर करते हैं और वह वह जो टोड़ा से तो उसी का जो है दो दुबारा से शिफ्रिम ने फिर से एक बल्र चनल पर चनल सेंसे को एक्सान करने कोशिश करी ती बैल में कि अचिवी में जुनका स्टेडियो जो आगे जाती है लगए स्टेजी सबिखे जो यहां पर श्क आप मैम्मेरी में जाती है तो वर कैसे जाती है उसका फ्लो ओफ इंफ इंफिर इन से एक स्टेज से दूसरे स्टेज पर उसको बोलता है control प्रोसेस तो यहां पर जैसे short term memory STM लिखा हूँ हमें उसमें इसमें इसमें डिसकस किया था कि हमारे सेंसे को बहुत सारी चीजें मिलती है देखने के लिए सुधने के लिए बहुत सारी इंफरमेशन हमारे आसपस होती ह जो हमें फील होती है इतने पी हमारे सेंसिजम के थूँ तो अब उसमें हम सारी चीजा तो नहीं देख पाते हैं स्टोर नहीं कर पाते हैं लिकिन जिन पर हम सेलेक्टिव अटेंशन देते हैं मतलब स्पेशली हम जिन चीज़ों पर अटेंशन देते हैं वह हमारे short term memory में थ करते हैं maintenance rehearsal के थूँ maintenance rehearsal के काम है कि जो information हमारे short term memory के अंदर आ गई है उसको वहां पर थोड़ी देर तक के लिए store करके रखना पकड़ के रखना वहां पर और इसमें क्या होते हैं हम वह information silently वोकली उसको repeat करते हैं ठीक है silent की मतलब आवास बाहर नहीं आती है मैं आपकी memory मतलब बोल के करना repeat करती है उस चीज को तो उसको बोलते है maintenance rehearsal मतलब जो चीज चोटे memory में आ गई है उसको वहां पर थोड़े time के लिए पकड़ के रखना और उस process को maintenance rehearsal बोलते हैं जो कि silent process होता है ठीक है उसके बाद information को याद करने के लिए जादा अच्छे तरीके से मतलब फाइनली जब उसको आगे आपने बेगना है next stage पे तो पहले उसकी chunking करी जाते है chunking का मतलब होते है छोटे-छोटे हिस्सों में break कर देना आपकी information इतनी बड़ी है उसको आपने छोटे-छोटे हिस्सों में break कर दिया ताकि आपको याद करने में easy हो जाए ठीक है chunking का generally जो range होती है वो 7 plus minus 2 होती है एक average person को जो याद होती है चीजे वो 7 plus minus 2 है मतलब कि 7 plus 2 कितना होता है 9 minus 2 कितना होता है 5 तो 5 से लेकिन 9 के बीच में कोई चीज़े बताए चाहें तो वो याद कर सकते है easily लेकिन हम अपनी chunking capacity बढ़ा सकते हैं which can be done by the help of like dividing the information into different parts से की हम लोग chunking करते हैं क्या करते हैं जब कोई चीज़ याद करें तो हम 5 से लेके 9 digits तक याद कर सकते हैं उससे जादा नहीं कर सकते हैं लेकिन मानलों आपको यह number याद करना है इस नंबर में आपके कितने digits है एक दो तीन चार पांच चे साथ आट नौदेस ग्यारा बारा तेरह चौदर दिजित है अब यह याद करना बहुत मिश्किल है आपकी information बहुत बढ़ी है अब आप क्या करोगे इसको chunking करोगे जैसे सपोस्स आपको easy करना तो आपने इसको चार इसको divide कर दिया चार इसको divide कर दिया और यह बाकी बजा हुआ अब आपको याद करने में easy हो जाएगा कि 1990 अलग से याद करना है 2019 अलग से याद करना है और 45678 लास्ट का पार्ट है वही अगर एक साथ अगर आपको बोला चाहे नमबर याद करने में तो आपको तीन चीज़े याद करने में तो आपको 14 चीज़े आपको तीन चीज़े याद रखने है कि पहला अगर यह चीज़ नहीं करते हैं तो हम जादा से जादा पांच या दादा जादा नौ चीज़े याद रख सकते हैं अब यह जो हमने चंकिंग करें इसके बाद होती है इसका मतलब है जो information हमने याद करनी है उसको हम पुरानी information से connect करते हैं ताकि वह दोनों ऐस चीज़े याद रहें आपने यह चीज़ें करनी अब आप इसको पुरानी किसी चीज़ के साथ connect करने की कोशिश करोगे जैसे आपने पर को याद करलें कि सीरी अब में बातना में किसी है नहीं कर्केशRI के साथ connect कर लिया जो already आपके mind में थी ताकि आपकी association बन जाए दोनों चीजों की यह birth year है यह अभी का year है और यह आपके mind में कोई बना सकते हैं आपने काइं याद करना तो काइंड से आपके mind में कोई परसन आ रहा है कि वह बहुत काइंड है आपको के साथ यहाँ इमेज बना ले हो ऊसके? LUtic का इसलों दोनों चीजों को फिर आप एक memoir बनाते हो उस नए रस्ते की आपने निया देखा तो आप किसी भी तरीके से यहां पर एसोसियेशन बना सकते हो यह क्यों करते हैं ताकि आपके लॉंग टर्म मेमरी में चले जाए वहां पर्मनेटली स्टोर हो जाए ठीक है तो यह आपका जो स्टेज मॉडल था उसका एटकिंसल शिफ्रिंगा कि पहले शॉट टर्म मेमरी मे याद रह सकती है चीजे चंकी करते हैं तो हम उनको ज्यादा भी याद कर सकते हैं वड़ी इंफर्मेशन को डिवाइड कर लेते हैं हम लोग चंक में फिर लैबोरेटिव रहर्सल करते हैं जिसे हम पुरानी इंफर्मेशन से उसको कनेक्ट करते हैं जादा याद रहती है हम लेकिन यहां पर कुछ आगे ऐसा था कि यह वाला जो इसके बहुत सारा क्रिटिसाइजेशन हुई थी कि यह मौडल ठीक नहीं है बिल्कुल भी आगे जाके ऐसा प्रूफ करा था कहीं पर ऐसी चीज़ें नोट करी गई थी कि जो शॉट्टर मेमोरी और लॉंग अलग अलग दो बॉक्स हैं इनका आपस में कोई कनेक्शन नहीं है मतलब कुछ चीज़ें लॉंगटर मेमोरी में जाती है कुछ चीज़ें शॉर्टर मेमोरी में जाती है ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जो यहां से यहां जाता वह यहां नहीं झाता है आगे जहां कि बहुत सर्य ऐसे defenses करे गए थे जिसमें यह पता चलाथा कि जितने भी अनने सेपरेटि ली स्टोर होती है या तो शॉर्ट टर्र तरम में में या लॉंक टर्म मैमरी में तो यह जो तरीके से गलत होने लग रगदा था कि ऐसा कुछ नहीं है कि के इन्फरमेशन जो है वह्छ अभी होती है और एक चीज़ हमने यह वह पड़ि थि इसमें कि ूइन चॉर्ट मेश्स्टर करी जाती है वहर बुड्किन आदिक यह भी कि वह घ्योगा सक्छा। करते हैं लॉंग टर्म में कॉस्टिकली करते हैं तो मत्रम एक तरिके से यह जो मॉडल बताया था अटकिंसन और शिफ्री ने यह रॉंग प्रूफ हो गया था तो इसका जो है यहां पर एक ग्जामपल या दिया हुआ है जैसे कि एक बार शैलिस और वारिंटन जो थे दोनों नाचीन सेमिंटी में इन दोनों ने क्या किया था के स्टेडी कर दी एक परसन था जिसका नाम था के फ शौर्ट में लिखा हूए पूरा नाम नहीं बताया हुआ उसका क्या हो गया था एक्सिडेंट में उसका जो लेफ्ट हैमिस्वियर रहना ने सेरीव्रा नाम साइट का वो डेमेज हो गया था उसमे क्या होगा उसकी शौट्टर मेमरी डेमेज हो गई और लॉंग टर्ममेचन थी को इसको इनफर्मेशन बता वो तो उसको कुछ याद नहीं रहता था लेकिन जो पुरानी चीज़े लॉंग नियुक्त कि आपको सब मडल था यह कह रहा था कि आहले आपको तब GEORGE आपको सबीकने के सफिर्ल that यह कहा रहा था कि इसके सब्सक्राइक सब्सक्राइब काफी सारी ऐसी स्टडीज बाद में हुई बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हुई जिससे यह प्रूफ हो गया कि यह जो मॉडल ही नहीं नहीं है इस तरीके से मेमरी काम नहीं करती है लॉंग टर्म मेमरी और शॉर्टर मेमरी दोनों अलग है सेपरेट है उसमें भी इंफरमेशन जाती है उसमें भी जाती है तो अब वो उसका आगे फिर दूसरा मॉडल बना क्योंकि यह तो रिजेक्ट हो गया तो अब इसके बात एक दूसरा मॉडल बना जिसको लेवल आप प्रसेसिंग करते हैं अब वो मॉडल देखेंगे कि उस मॉडल नों उन्हें क्या बोला तो नेक्स बीडियो में देखेंगे थैंक्स पो वाचिंगे